फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं मुकेश, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम लोग इतिहास का टेस्ट चल रहा है और टेस्ट चार तक हो चुका है, ठीक है। आज हम लोग टेस्ट नंबर फाइव पूरा करेंगे। टेस्ट नंबर चार तक अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं, टेस्ट नंबर चार नहीं किए हैं एक से चार तक। और इसमें जो टेस्ट कराया जा रहा है ये चैप्टर वाइज कराया जा रहा है ना। अभी प्राचीन भारत चल रहा है, फिर मध्यकालीन भारत चलेगा, फिर मॉडर्न चलेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज देखते हैं test number five. Test number five में आपको बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म से संबंधित क्वेश्चन कराया जाएगा। इसमें लगभग तीस से चालीस क्वेश्चन कराया जाएगा और उसके अलावे उसका पूरा एक्सप्लेनेशन कराया जाएगा, है ना। उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं या आए आए हुए हैं वो सभी कराए जाएंगे। तो चलिए आज देखते हैं। और दोस्तों, ये हमारा चैनल है, अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं GEOGRAPHY by mukesh sir, तो इसको सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। और प्रेस बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो आपको डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जब तक आप बेल आइकन को प्रेस नहीं कीजिएगा आपको वीडियो नहीं मिलेगा, तो इसीलिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले। और, और जिन दोस्तों को हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है, है ना, यहाँ व्हाट्सएप ग्रुप में आपको पीडीएफ भी उपलब्ध होते रहता है, तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। सीटेट का, केवीएस का, एनवीएस का आप तैयारी कर सकते हैं, टीजीटी, पीजीटी, है ना। तो आप इस नंबर पे मैसेज कीजिए, आपको जोड़ दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग देखते हैं टेस्ट नंबर फाइव। और टेस्ट नंबर फाइव में आपको जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म से संबंधित क्वेश्चन कराए जाएंगे। तो आज का ये पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे। तो आपको बहुत बार एग्जाम में पूछा होगा, आप लोग देखे होंगे। तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे दोस्तों? तो ऋषभ देव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, ठीक है। और ऋषभ देव के अलावे देखिए इसमें आपको बता दें, अजीतनाथ जो थे, बी, बी नंबर जो ऑप्शन दिया गया है अजीतनाथ, ये जैन धर्म के दूसरे तीर्थंकर थे, ठीक है। और संभवनाथ जो थे ये जैन धर्म के तीसरे तीर्थंकर थे। और महावीर जी जो थे ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। तो आप लोग ये भी नोट कर सकते हैं। और जो तेईसवें तीर्थंकर के बारे में हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, ठीक है। और बाईसवें कौन थे? तो अरिष्ट नेमी। ये सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप लोग नोट कर सकते हैं। पहले कौन थे? तो पहले ऋषभदेव, ठीक है। दूसरे कौन थे? तो अजीतनाथ। तीसरे कौन थे? तो संभवनाथ, है ना। और चौबीसवें हमेशा पूछा जाता है महावीर जी थे, और यही जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक भी माने जाते हैं। और तेईसवें कौन थे दोस्तों? तो तेईसवां भी मैं आपको बता दिया। तेईसवां कौन थे? तेईसवां थे पार्श्वनाथ। चलिए दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, जैन धर्म की यथार्थ रूप से स्थापना किस किनके द्वारा की गई थी? जैन धर्म की यथार्थ रूप से स्थापना किनके द्वारा की गई थी? वर्धमान महावीर के द्वारा। अभी आपको बताए थे कि जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थंकर थे वो महावीर जी थे, है ना, और इन्हीं को वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि भगवान महावीर को किस नदी के तट पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, कि भगवान महावीर को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो वो रिजुपालिका नदी के तट पर ज्ञान की उनको प्राप्ति हुई थी। याद रखिएगा, रिजुपालिका। ठीक है, और गंगा नदी के बारे में आप लोग पढ़े हैं ज्योग्राफी में, आपको पढ़ा चुका है। गंगा नदी कहाँ से निकलती है, तो गंगोत्री से। यमुना कहाँ से निकलती है, तो यमुनोत्री से। और निरंजना नदी जो है इसी को कहा जाता है वर्तमान समय में फल्गु नदी। और निरंजना नदी के किनारे ही महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, हाँ, चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चार नंबर। देखिए जैन धर्म के जो वास्तविक संस्थापक थे वो महावीर थे। तो महावीर के बारे में थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, बहुत से एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो महावीर जी का जन्म कब हुआ था आपको पता होना चाहिए। तो महावीर जी का जो जन्म हुआ था वो 540 ईस्वी पूर्व में हुआ था। आप लोग आप अगर पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप लोग नोट करते चलिए। महावीर जी का जन्म 540 ईस्वी पूर्व। जन्म स्थान हमेशा पूछा जाता है, जन्म स्थान तो कहाँ हुआ था, तो कुंडलवन, है ना, सॉरी कुंडग्राम। कहाँ हुआ था, तो कुंड ग्राम में हुआ था। ये कुंड ग्राम कहाँ है दोस्तों, तो वैशाली में। और वैशाली कहाँ है, तो बिहार में। इनके पिता का नाम हमेशा पूछा जाता है, इनके पिता का नाम क्या था, तो इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ। क्या नाम था, याद रखिएगा, सिद्धार्थ। ठीक है, और ये थे वज्जी संघ के कुंड ग्राम के ज्ञात्रिक क्षत्रिय कुल के ये प्रधान थे इनके पिताजी। इनके माता का नाम क्या था, तो माता का नाम था त्रिशला। ठीक ना, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि महावीर जी के माता का नाम क्या था, त्रिशला। और ये लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। त्रिशला कौन थी, तो लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। महावीर के बचपन का नाम क्या है, बचपन का नाम पूछा जाता है तो वर्धमान महावीर। क्या नाम था इनका बचपन का, तो वर्धमान महावीर, है ना, वर्धमान महावीर, याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। हाँ, नेक्स्ट इसके बारे में बता देता हूँ कि इनकी पत्नी का नाम क्या था, तो इनकी पत्नी का नाम था यशोदा। आप लोग लिख-, लिखते चलिएगा, नोट करते चलिएगा। यशोदा इनकी पत्नी का नाम था, जो कुंडीय गोत्र के राजा समरवती की कन्या थी। ठीक है, यशोदा कौन थी, तो कुंडीय गोत्र के राजा समरवती की कन्या थी। और इनके पुत्री का नाम क्या था, तो प्रियदर्शिना। महावीर के पुत्री का नाम था प्रियदर्शिना, जिसको अनुज्ञा भी कहा जाता है। इनके दामाद का क्या नाम था, तो जमाली। ठीक है, और इनके शिष्य का क्या नाम था, तो मखली पुत्र घुशाल। इनके प्रथम शिष्य कौन थे दोस्तों, तो जमाली ही, यानी जो इनके दामाद थे वो इनके प्रथम शिष्य थे। चलिए इतना क्वेश्चन आपको बता दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किस धर्म के साहित्य को आगम कहा जाता है, किस धर्म के साहित्य को आगम कहा जाता है, तो जैन धर्म के साहित्य को ही आगम कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 5 नंबर, कि जैन धर्म में उल्लिखित ज्ञान मति का अर्थ क्या है? जैन धर्म में जो उल्लिखित ज्ञान मति है, मति का अर्थ होता है इंद्रिय जनित, है ना। और इस अनुसार से और भी बहुत सारा चीज़ उल्लिखित है, जैसे श्रुति। तो श्रुति का अर्थ होता है दोस्तों श्रवण ज्ञान। जो यहाँ श्रवण जनित लिखा हुआ है, ये श्रवण जो जनित है इसका मतलब क्या होता है? श्रुति, है ना। ये भी आप लोग नोट कर लीजिए, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, श्रुति। और दिव्य ज्ञान, दिव्य ज्ञान किसको कहते थे? तो अवधि को, है ना। और पूर्ण ज्ञान क्या होता था? तो कैवल्य, जब पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो जाता है उसको कैवल्य कहा जाता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन है आपको सूची एक से सूची दो को मिलान करना है, है ना। तीर्थंकर एक साइड दिया गया आपको तीर्थंकर, और एक साइड दिया गया है उसके प्रतीक चिन्ह क्या था, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो ऋषभ देव जो थे इनका प्रतीक चिन्ह क्या था? साढ़। ऋषभ देव के, ऋषभ देव जो थे इनके प्रतीक चिन्ह क्या था? साढ़। तो आप लोग देखिए इसमें मिलाना है, है ना। तो इस किससे मिल जाएगा? ये नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है साढ़ यानी बैल, इससे किससे मिल जाएगा ऋषभ देव को? बैल से, ठीक है। और दूसरा है अजीतनाथ, अजीतनाथ का किससे मिल जाएगा? तो हाथी से, इनका प्रतीक चिन्ह क्या था? हाथी। और शांतिनाथ किससे मिल जाएगा? मृग से। और पार्श्वनाथ किससे मिल जाएगा दोस्तों? सर्प से। इनका प्रतीक चिन्ह हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। और एक और पूछा जाता है महावीर जी का, महावीर जी का प्रतीक चिन्ह क्या था, है ना। तो इनका प्रतीक चिन्ह था सिंह, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, जो चौबीसवें तीर्थंकर थे। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि महा महावीर द्वारा किस भाषा में जैन धर्म का प्रचार किया गया था? तो प्राकृत भाषा में जैन धर्म का प्रचार किया गया था। और बौद्ध धर्म का प्रचार किसमें किया गया था? तो पाली भाषा में, ठीक है, याद रखिएगा, है ना, प्राकृत भाषा में जैन धर्म का प्रचार किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया दोस्तों, सेवन के बाद यहाँ थोड़ा सा कट गया है, आ, एक पेज आपका नीचे आ गया, ठीक ना। तो हम लोग इस पेज को देखते हैं, निम्नलिखित में से सत एट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। एट नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से सत्य कथन का चयन कीजिए। इसमें चार गो ऑप्शन दिया गया, इसमें सत्य कथन कौन सा है? तो गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? तो अलार कलाम, बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन है कि महात्मा बुद्ध ने तपस्य एवं मल्लिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी बताया बनाया था, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट ऑप्शन है महात्मा बुद्ध के प्रसिद्ध अनुयायी शासकों में बिंबिसार, प्रसेनजित तथा उदयन थे, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी उपयुक्त सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर, नाइन नंबर में दिया गया है सूची एक को सूची दो से मिलान करना है।
ठीक है, सूची एक में दिया गया बुद्ध के जीवन की घटनाएं और बी सूची दो में दिया गया है उसका स्थान से संबंधित आपको मिलाना है। जो जन्म इनका कहाँ हुआ था, कौन से स्थान में जन्म हुआ था, तो इसका क्या हो जाएगा, जन्म लुम्बिनी में हुआ था। ये वर्तमान में कहाँ है, तो नेपाल में पड़ता है। और प्रथम प्रवचन कहाँ दिए थे ये, तो सारनाथ में दिए थे। इनकी ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, तो बोध गया में हुई थी। और इनका निधन कहाँ हुआ था, तो कुशीनगर में इनका निधन हुआ था, है ना। ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर कि महापरिनिर्वाण के बाद, महापरिनिर्वाण का मतलब क्या होता है, जब इनका मृत्यु हुआ था तो उनको कहा जाता है महापरिनिर्वाण। इसके बाद बुद्ध के अवशेषों को कितने भागों में विभाजित किया गया था, ठीक है, तो कितने भागों में विभाजित किया गया था, आठ भागों में विभाजित किया गया था दोस्तों, है ना। आठ भागों में इसको, इनके अवशेष को विभाजित किया गया था। और आठ भागों में जो विभाजित किया गया था वो, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे। जो बौद्ध संगीति हुआ था, चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, तो ये चारों में प्रथम जो बौद्ध संगीति हुआ था इसकी अध्यक्षता कौन किए थे, तो महाकश्यप किए थे इसकी अध्यक्षता। आप चारों बौद्ध संगीति आपको पता होना चाहिए। तो चलिए आज चारों बौद्ध संगीति आपको बता देता हूँ, कब हुआ था, किस स्थान पे हुआ था, इनके अध्यक्ष कौन थे और किसके शासन काल में हुआ था। तो ये चारों आपको याद होना चाहिए, हमेशा एग्जाम में पूछे रहता है। तो प्रथम जो बौद्ध संगीति हुआ था ये चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, ठीक है। कब कहाँ हुआ था, तो राजगृह में हुआ था, ठीक है, जो वर्तमान में क्या है, राजगीर जिसको बोला जाता है। और किसकी अध्यक्षता में हुआ था, तो महाकश्यप, ठीक है, किसके अध्यक्षता में हुआ था, तो महाकश्यप, ठीक है, महाकश्यप, महाकश्यप की अध्यक्षता में हुआ था। और किसके शासनकाल में हुआ था, तो अजात शत्रु, ठीक है, ये याद रखिएगा, अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व राजगृह में और महाकश्यप के अध्यक्षता में। चलिए दूसरा जो बौद्ध संगीति हुआ था ये कब हुआ था, तो तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था दूसरा। और कहाँ हुआ था, तो वैशाली में हुआ था, वैशाली। और इसके किसके अध्यक्षता में हुआ था, तो साबक मीर के अध्यक्षता में हुआ था। किसके अध्यक्षता में, याद रखिएगा, साबक मीर, ठीक है। और किसके शासनकाल में हुआ था, तो कालाशोक, कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट को नेक्स्ट जो हुआ था बौद्ध संगीति वो हुआ था दो सौ पचास, यानी तीसरा जो बौद्ध संगीति हुआ था दो सौ पचास ईस्वी पूर्व में हुआ था। किस कहाँ हुआ था, तो पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र में हुआ था। और पाटलिपुत्र को ही वर्तमान में क्या जाता, क्या कहा जाता है दोस्तों, पटना, ठीक ना।
और ये किसके अध्यक्षता में हुआ था? तो मोगलीपुत्र तिस्स के अध्यक्षता में हुआ था। मोगलीपुत्र तिस्स के अध्यक्षता में हुआ था। और किसके शासनकाल में हुआ था? तो अशोक के शासनकाल में ये हुआ था, याद रखिएगा। और चौथा जो बौद्ध संगीति हुआ था ये कब हुआ था? तो प्रथम सदी में हुआ था, ठीक ना, प्रथम सदी में हुआ था। पर चौथा यानी अंठानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था। एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो अंठानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो कुंडल वन। कहाँ हुआ था? तो कुंडल वन में हुआ था। और ये कहाँ है? तो कश्मीर में है, है ना, याद रखिएगा ये कहाँ है? कश्मीर में। और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो वसुमित्र की अध्यक्षता में हुआ था। और किसके शासनकाल में हुआ था? तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। ये चारों बौद्ध संगीतियाँ याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अलार कलाम निम्नलिखित में से किस दर्शन के आचार्य थे? अलार कलाम जो थे किस दर्शन के थे? तो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तेरह नंबर की बौद्ध धर्म से संबंधित असत्य कथन का चयन करना, यानी बौद्ध धर्म में कौन से कथन गलत दिया गया है ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। तेरह नंबर का जो ऑप्शन है वो आपको ऊपर में चला गया है, ऊपर चला गया नहीं मतलब देखिए यहाँ पे आ गया है तेरह नंबर का ऑप्शन। एक मिनट दोस्तों, आप लोग लाइन पे बने रहिए। हाँ देखिए इसका आंसर हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन था आपका कि बौद्ध धर्म से संबंधित असत्य कथन कौन सा है, तो ये असत्य कथन था डी नंबर, आप लोग खोज लीजिएगा। प्रवज्य ग्रहण करने वाले प्रज्ञापत कहलाते थे, ये गलत बात था। और इसका सी नंबर ऑप्शन दिया गया था कि गृहस्थ जीवन का त्याग प्रवज्ञा कहलाता है, ये बिल्कुल सही था। और इसका ऑप्शन जो था देखिए इसका ऑप्शन नंबर ए था कि विशेष अवसर पर, तेरह नंबर क्वेश्चन है, विशेष अवसर पर सभी भिक्षु या भिक्षुणियों द्वारा धर्म वार्ता करना, धर्म वार्ता करना उपोषथ कहलाता था, ये भी बिल्कुल सही है। और संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। चलिए अब हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं जो पीछे वाला पेज में था। हाँ तो ये है हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन। और चौदह नंबर क्वेश्चन जो है इसमें आपको सूची एक से सूची दो को मिलाना है। सूची एक में दिया गया बौद्ध संगीति अभी आपको बता दिए और किस स्थान पे हुआ था ये आपको मिलाना है। तो प्रथम जो हुआ था, प्रथम कहाँ हुआ था? तो प्रथम हुआ था राजगृह में, ठीक है, राजगृह में हुआ था। और द्वितीय कहाँ हुआ था? तो द्वितीय आपको पता होना चाहिए, द्वितीय वैशाली में हुआ था। और तृतीय कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में। और चतुर्थ कहाँ हुआ था? तो कुंडल वन में, ठीक है। कुंडल वन कहाँ है? तो कश्मीर में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, त्रिपिटक का संबंध निम्नलिखित में से किस धर्म से है? बहुत बार पूछा गया त्रिपिटक का संबंध निम्नलिखित में से किस धर्म से है? तो बौद्ध धर्म से है, ठीक है, त्रिपिटक। अगला क्वेश्चन है, अभिधम्म पिटक का विषय निम्नलिखित में से क्या है? अभिधम्म पिटक का विषय क्या है? तो बुद्ध के आध्यात्मिक व दार्शनिक विचारों का संकलन करना, यानी इसका आंसर नंबर हो जाएगा सी नंबर, बुद्ध के आध्यात्मिक व दार्शनिक विचारों का संकलन करना। अब थोड़ा सा देखिए, आपको यहाँ पे बता देता हूँ, बुद्ध से संबंधित और भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसके बारे में बुद्ध बौद्ध भगवान से संबंधित बता देता हूँ कि बौद्ध धर्म के वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है दोस्तों, तो महात्मा बुद्ध को ही माना, मा, माना जाता है बौद्ध धर्म के वास्तविक संस्थापक, ठीक है, महात्मा बुद्ध के। महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था, तो आपको याद होना चाहिए पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था महात्मा बुद्ध का जन्म। इनका जन्म स्थान कहाँ पे है, जन्म स्थल तो लुम्बिनी वन, ठीक है, याद रखिएगा लुम्बिनी, लुम्बिनी वन में। और ये कहाँ पड़ता है, तो कपिल वस्तु है ना। और वर्तमान में जो ये है कहाँ है, नेपाल में, रुम्मी नेई नेपाल में पड़ता है, ठीक है, रुम्मी नेई नेपाल में। इनके पिता का नाम क्या था, तो पिता का नाम था शुद्धोधन। क्या नाम था, मैं लिख देता हूँ, आप लोग नोट कर सकते हैं। इनके पिता का नाम था शुद्धोधन, ठीक है, जो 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 मतलब शाक्यों के राज्य कपिल वस्तु के शासक थे शुद्धोधन। इनकी माता का नाम क्या था, महात्मा बुद्ध के माता का नाम था महामाया देवी, महामाया देवी, ठीक है, याद रखिएगा। और ये कोलीय गणराज्य की थी। बहुत बार पूछा गया किस गणराज्य की थी, तो कोलीय गणराज्य की थी। इनकी जो माता थी कोलीय गणराज्य की थी। इनके बचपन का नाम क्या था, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। बचपन का नाम था सिद्धार्थ। जो कौन, इनका गोत्र क्या था दोस्तों, गोत्र भी पूछा जाता है, तो गौतम गोत्र के थे ये, महात्मा बुद्ध गौतम गोत्र के थे। इनके पालन पोषण कौन किया था, तो इन प्रजापति गौतमी ने ही इनका पालन पोषण किया था। इनका विवाह जो हुआ था महात्मा बुद्ध का, सोलह वर्ष की अवस्था में इनका विवाह कर दिया गया था, ठीक है। किससे किया गया था, तो यशोधरा से। सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा, मैं लिख देता हूँ यशोधरा, ठीक है। यशोधरा जो थी ये कोलीय गणराज्य की राजकुमारी थी। और इनके पुत्र का क्या नाम था, राहुल। महात्मा बुद्ध के पुत्र का नाम था राहुल। और ये गृह त्याग जब किए थे तो उसको क्या कहा जाता है, महाभिनिष्क्रमण। क्या कहते हैं, महाभिनिष्क्रमण, ठीक है, पूछा जाता है। चलिए अगला आगे आपको बता देते हैं इसमें कि इनका सारथी का नाम क्या था। महात्मा बुद्ध के जो सारथी था उसका नाम था चन्ना, ठीक है। और इनका घोड़ा का क्या नाम था, तो कंथक, ठीक है। और इनका प्रथम गुरु कौन थे, तो अलार कलाम। क्या नाम था, अलार कलाम, कालाम, ठीक है। और इनके ज्ञान की प्राप्ति कब हुई थी, तो पैंतीस वर्ष की अवस्था में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कहाँ हुई थी, तो बोध गया में हुई थी, ठीक है। वैशाख पूर्णिमा था, वैशाख का पूर्णिमा था, वैशाख पूर्णिमा में इनका ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और इनके ज्ञान प्राप्ति के होने के बाद ही इनको कहा गया बुद्ध, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। बोध गया में हुआ था इनको ज्ञान की प्राप्ति निरंजना नदी के तट पर, जिनको वर्तमान में क्या कहा जाता है, निरंजना नदी को मैं भी पीछे बताया था, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और किस वट वृक्ष जो था, यानी जिसको पीपल का वृक्ष कहा जाता है, इसी के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे, तो सारनाथ में दिए थे। प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे, तो सारनाथ में दिए थे। और किस भाषा में दिए थे, तो पाली भाषा में दिए थे, ठीक ना।
ठीक है, तो और इसका ये एक लास्ट आपको बता देते हैं महात्मा बुद्ध के बारे में कि इनका जो जीवन का अंत हुआ था, इनकी मृत्यु कब हुई थी, तो चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी, यानी 80 वर्ष की अवस्था में इनकी मृत्यु हो गई थी। और वो दिन कौन सा था, तो वो भी वैशाख का पूर्णिमा ही था दोस्तों। जन्म भी हुआ था वैशाख पूर्णिमा में और मृत्यु भी हुआ था इनका वैशाख पूर्णिमा में ही, ठीक है। और स्थान कौन सा था, तो कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई थी। कुशीनगर, कुशीनगर कहाँ पड़ता है वर्तमान में, तो यूपी में पड़ता है। कहाँ है, यूपी में है, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन हम लोग बताते हैं आपका। आप, अगला क्वेश्चन है हम्म सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म के संघ में निम्नलिखित में से किसका प्रवेश वर्जित था। बौद्ध धर्म के जो संघ था उसमें प्रवेश किसका वर्जित था, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, यानी अस्वस्थ व्यक्ति का, शारीरिक विकलांग व्यक्ति का, ऋषि का, दा ऋणी का, सॉरी ऋषि नहीं, ऋषि ऋणी का, और जो दास था उसका, और सैनिक का, ये सबको वर्जित था। जो बौद्ध धर्म का संघ था उसमें प्रवेश करना वर्जित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारह नंबर कि बौद्ध संघ में बहुमत से पारित प्रस्ताव को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था, उसको भूमस भूमस्किम कहा जाता है ना, भूमस्किम उसको कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर कि बौद्ध धर्म में स्कंध व अष्टांगिक मार्ग की संख्या निम्नलिखित में से क्रमशः कितनी थी, तो बौद्ध धर्म में स्कंध तीन था और अष्टांगिक मार्ग आठ था, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपको, निम्नलिखित में से सत्य कथन पर विचार करिए। सत्य कथन कौन सा है ये आपको बताना है। सॉरी दोस्तों, ये तो आठ का हो गया था ना, उन्नीस के बाद बीस क्वेश्चन आएगा, है ना, आगे पीछे थोड़ा सा हो गया, आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है कि अष्टांगिक मार्ग के संबंध में सम्यक स्मृति का अर्थ क्या है। सम्यक स्मृति का अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है मिथ्या धारणाओं का परित्याग तथा वास्तविक धारणाओं का स्मरण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इक्कीस नंबर की बौद्ध धर्म के पतन के निम्नलिखित में से कौन से कारण थे, है ना। इसका पतन का क्या कारण था, तो ब्राह्मण धर्म की समस्त समस्त बुराइयों का आगमन, ये भी सही है। बौद्ध धर्म में विकृति आ गया था और जनसामान्य की भाषा पाली को त्याग करके संस्कृत भाषा को ग्रहण कर लिया था, ये भी इसका एक कारण था। तो उपयुक्त सभी कारण थे, है ना, बौद्ध धर्म के पतन का। ये आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर, निम्नलिखित में से किस शासक द्वारा बोधि वृक्ष को कटवाया गया था। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी बोधि वृक्ष जो था बोध गया में, जिसके नीचे बुद्ध भगवान को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, उसको कौन कटवाया था, तो शशांक ने कटवाया था, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी थ्री नंबर कि अमर कोश व गीत गोविंद में विष्णु के कितने अवतारों का उल्लेख मिलता है, तो विष्णु के उनचालीस अवतारों का उसमें उल्लेख मिलता है, ठीक है।
और विष्णु के दस उनचालीस अवतारों में मेन मेन जो अवतार थे वो कौन कौन था दोस्तों, तो मैं आपको कुछ कुछ बता देता हूँ, आप लोग नोट कर सकते हैं, है ना। तो मत्स्य, याद रखिएगा मत्स्य, पहला था मत्स्य। और आगे बताता हूँ दूसरा, दूसरा था कूर्म, ठीक है, कूर्म, वराह, ये सब विष्णु का अवतार है दोस्तों। नरसिंह, ठीक है, नरसिंह, वामन, ये सब विष्णु का अवतार है। परशुराम, ये सब सब विष्णु के अवतार है। राम भगवान, ठीक है, सब विष्णु का अवतार है। कृष्ण, है ना, ये विष्णु के अवतार है। बुद्ध, ये भी विष्णु के अवतार है, ठीक है। और ये कली, ये भी विष्णु के अवतार हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, चौबीस नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से भारत के किस राष्ट्रवादी नेता द्वारा भगवत गीता पर टीकाएं लिखी गई थी? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक, अरविंद घोष और महात्मा गांधी तीनों के द्वारा लिखी गई थी भगवत गीता पर, ठीक है। और गीता पर टीका लिखने वाले वाले प्रमुख मध्यकालीन विद्वान कौन थे? तो मध्यकालीन विद्वान जो थे शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, संत ज्ञानेश्वर, ये सभी थे जो लिखे थे, मतलब इस पे टीका लिखे थे। इसमें एक और जोड़ लीजिएगा आपको मधुसूदन सरस्वती जी, है ना, ये भी आपको लिख देता हूँ थोड़ा सा। जो मध्यकालीन विद्वान थे वो शंकराचार्य थे, रामानुजाचार्य थे, संत ज्ञानेश्वर थे और एक और थे मधुसूदन, है ना, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं, मधुसूदन सरस्वती, मधुसूदन सरस्वती थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं, श्रीमद् भागवत गीता में कुल कितने अध्याय हैं? बहुत बार पूछा गया है कि श्रीमद् भागवत गीता में कितने अध्याय हैं, तो टोटल अठारह अध्याय है इसमें। और कितने श्लोक है, तो सात सौ श्लोक है, ठीक है। श्लोक भी याद याद रखना है आपको, सात सौ श्लोक है। और जो भगवत गीता है इसको उपनिषद का सार कहा जाता है दोस्तों, ये भी एग्जाम में पूछा गया है, उपनिषदों का इसे सार कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपको ट्वेंटी सेवन नंबर। और दोस्तों आप अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आप आराम से सीटेट की तैयारी कर सके, सीटेट पास कर सके। बिल्कुल पास करेंगे, है ना, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप लोग सीटेट के वी एस आराम से पास करेंगे। तो चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी सेवन नंबर, और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भागवत धर्म का केंद्र कौन सा था? तो भागवत धर्म का केंद्र था मथुरा, है ना, ये भागवत धर्म का केंद्र था, ठीक है।
चलिए ये हमारा आज का टेस्ट खत्म होता है, है ना। चलिए इसमें बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ क्वेश्चन आपको और बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जैसे बौद्ध धर्म में ईश्वर और आत्मा को नहीं माना जाता, तो ये क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है, ईश्वर और आत्मा, ठीक ना, नोट कर सकते हैं, ईश्वर और आत्मा को बौद्ध धर्म में नहीं माना जाता था। इसे विशेष रूप से निम्न वर्णों का समर्थन प्राप्त हुआ है, ठीक है। बौद्ध धर्म में दिवालिया दासों ऋण न चुका पाने वालों को संघ में प्रवेश वर्जित होता था, ये आपको बता चुका हूँ, ठीक ना। चलिए, गृहस्थ जीवन में रहकर बौद्ध धर्म को मानने वाले लोगों में उपासक कहा जाता है। जो गृहस्थ जीवन में रहकर बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग थे उसको क्या कहते थे, उपासक कहा जाता है। तो ये था हमारा दोस्तों आज का टेस्ट बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित। और आपको ये टेस्ट कैसा लगा आप लोग बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊं। आप सभी के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है, एक लाइक कीजिए, है ना। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले। और जिन दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मैसेज कर सकते हैं, आपको मैसेज व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, वहाँ आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कराया जाएगा, है ना, ताकि आप लोग का तैयारी पूरा हो सके। तो चलिए दोस्तों फिर कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।